Hey guys, आज मैं आप लोगों के साथ SHARE करूंगी अपना monthly reset routine, mentally, physically और खुद को मोटिवेट करने के लिए एक हेल्दी और डिसिप्लिन लाइफ अचीव करने में हेल्प करती है। मैं प्लानिंग करती हूँ मंथ के एंड पे या फिर शुरुआत में, और इस बार तो मैंने सोच लिया था कि सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ SHARE करूँगी अपना MONTHLY RESET ROUTINE। और सबसे पहले मैंने अपना वर्कआउट को फर्स्ट प्रायोरिटी में रखा है। और आज फर्स्ट अगस्त है और योगा से मैं शुरुआत कर रही हूँ अपना MONTHLY RESET ROUTINE। पहले शायद आप लोगों को कभी मैंने SHARE नहीं किया होगा कि मैं योगा करने जाती हूँ। एक्चुअली योगा सिर्फ मैं घर पे नहीं करती हूँ, योगा मैं क्लास भी अटेंड करती हूँ। हफ्ते में मेरा दो दिन क्लास रहता है अर्ली मॉर्निंग, और जो टीचर है one of the best yoga teacher in Kolkata, बहुत ही स्वीट है, बहुत अच्छे से योगा करवाती है। और अब तो लगभग दो साल मेरा होने वाला है, तो मैं तो माशाअल्लाह से बहुत हद तक योगा का जो पोस्चर है, जो परफेक्टली जो किया जाता है वो मैं सीख चुकी हूँ। आप लोग भी नोटिस कर पाओगे वीडियो में मेरा योगा का जो पोस्चर है बॉडी का वो पूरा परफेक्ट होता है। कोई कोई जो योगा होता है ना वो सिर्फ और टीचर के अंडर ही किया जाए तो ही अच्छा है, बिकॉज बड़ा मिरर रहता है, आप अपना बॉडी का पोस्चर को बहुत अच्छे से देख सकते हो। और अंडर टीचर इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि बहुत सारा ऐसा योगा का पोस्चर होता है, अगर कुछ गलत हो जाए ना, बॉडी में पेन हो जाता है, या फिर अगर गलत पोस्चर से आप करोगे तो कोई फ़ायदा नहीं होता है, जस्ट आपका टाइम बर्बाद होता है। इसीलिए मैं जो योगा दिखाती हूँ आप लोगों को वीडियो में सिंपल सिंपल दिखाती हूँ ताकि वो इजीली कर पाओ, क्योंकि उसमें कोई गलती होने के चांस भी नहीं रहता है, इजीली कर भी पाओगे, आपको उसमें हेल्प मिलेगा। जस्ट फॉर वीडियो के लिए मैं कोई भी ऐसा योगा ना दिखाऊँ आप लोगों को जब मैं होम वर्कआउट दिखाती हूँ कि आप लोग वहाँ पे देख के ही कर तो नहीं पाओगे, बट वहाँ पे देखते ही डिमोटिवेट हो जाओगे। आपको यही लगेगा Samrin तो कर रही है क्योंकि उसको तो आता है, वो टीचर के अंडर में सीखी है, हम लोग तो घर पे रहते हैं, हम लोग तो नहीं कर पाएंगे। तो अगर मेरा वीडियो देख के कोई भी मेरे सिस्टर को ये ना लगे कि मैं नहीं कर पाऊंगी या फिर नहीं कर पाऊंगा, तो फिर मेरा वीडियो बनाने का क्या मतलब है, क्योंकि वहीं पे तो डिमोटिवेट हो जा रहा है। और मेरा काम है आप लोगों को मोटिवेट करना, सिंपल से सिंपल चीज़ों को सामने प्रेजेंट करना ताकि हर एक चीज़ आप लोग कर पाओ। मेरे वीडियो में ऐसा नहीं होता है कि टीनेजर के लिए अलग कोई फेस पैक या फिर कोई वीडियो या फिर एडल्ट के लिए, मेरे वीडियो में ऐसा कुछ होता ही नहीं है। मेरा वीडियो दस साल से उम्र से लेके आप सौ साल के उम्र में हर कोई फॉलो कर सकता है, चाहे कुछ भी दिखाती हूँ, स्किन केयर दिखाऊँ, लाइफस्टाइल दिखाऊँ, एवरीथिंग, हर एक चीज़ मैं वही दिखाती हूँ कि लोग कर पाए, क्योंकि आप लोगों को मैं मोटिवेट करती हूँ ताकि आप लोग भी करो।
आप लोग भी अपने लाइफ को अच्छा बेटर बनाओ। मेरा यही मोटिवेशन रहता है कि मैं जैसे मोटिवेट हूँ, मेरी हर एक सिस्टर भी मोटिवेट हो, अपने आप को अच्छे से करें। जैसे कोई भी ऐसा योगा हो, पोस्चर गलत होता है, जैसे अभी देखा ना आपने कि मेरा थोड़ा सा पोस्चर गलत हुआ, मैम ने आके मुझे करेक्ट करके दिया है। तो ऐसा ऐसा कुछ मतलब हार्ड हार्ड वर्कआउट होता है, थोड़ा सा योगा होता है जो आप टीचर के अंडर में करोगे तो ठीक रहेगा। बड़े से बड़े सेलिब्रिटी भी टीचर के अंडर में करते हैं, क्योंकि उसमें क्या होता है ना, आपका ये हो सकता है कि थोड़ा बहुत गलत अगर हो गया तो आपको इतना बॉडी का पेन देगा जो कि आप बेड रेस्ट में भी जा सकते हो। तो योगा करना अच्छी बात है, बट जो बिगिनर है उसे बेबी स्टेप ही लेना चाहिए, ताकि सिंपल सिंपल वर्कआउट करके पहले तो बॉडी को आपको आदत दिलाना है, उसके बाद धीरे-धीरे आपका वर्कआउट और आपका योगा वैसे ही इंक्रीज हो जाता है। सबसे ज़्यादा बेस्ट पार्ट रहता है जब एंडिंग होता है, लाइट को ऑफ करके सॉफ्ट म्यूज़िक ऑन होता है, पूरा बॉडी को मैम रिलैक्स करवाती है, स्ट्रेचिंग हो जाता है और माइंड इतना ज़्यादा फ्रेश लगता है, बॉडी बहुत ज़्यादा लाइट फील होता है और मुझे बहुत मज़ा आया योगा करके। और मैं घर आते ही देखा बच्चे को रास्ते में खेलते हुए, कितना ज़्यादा क्यूट है माशाअल्लाह, कितना प्यारा होता है ना एनिमल्स। कैट मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है और डॉग भी पसंद है, पर डॉग के सामने मैं नहीं जाती हूँ, पर दूर से मैं थोड़ा प्यार कर लेती हूँ। सो गाइस, ब्रेकफास्ट करके फटाफट से मैं रेडी होके मैं निकल पड़ी हूँ गाड़ी लेके, क्योंकि मैं जा रही हूँ फ्रूट shopping करने। आप लोगों ने सही सुना, सिर्फ और सिर्फ फ्रूट shopping करने, क्योंकि सुबह सुबह मार्केट लगती है बहुत बड़ा, वहाँ पे थोड़ा सा सस्ता में मिलता है क्योंकि होलसेल में सारे फ्रूट्स मिलता है। और आप लोगों के साथ मैं एक चीज़ SHARE कर रही हूँ, मेरे स्किन का जो पिंपल्स था उसको ठीक करने के लिए जो मैंने डॉक्टर दिखाया था, यहाँ पे सियालदा में एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल है ब्लू कलर का, जो दिख रहा है आप लोगों को, और जो आप लोगों को मैं हाथ से भी दिखा रही हूँ, यहाँ पे मैंने दिखाया था। यहाँ पे पैसा नहीं लगता, सिर्फ लाइन लगाना पड़ता है। जब मैं हॉस्टल में थी तब मैं ट्रेन से, लोकल ट्रेन से आती थी दिखाने के लिए, ब्लड टेस्ट वगैरह सब कुछ हो जाता है, बट थोड़ा सा वक्त लगता है। पर जो डॉक्टर थे ना, मिरेकल था। ये इन्होंने ही मेरा पीसीओडी का फर्स्ट टाइम मुझे बताया कि मेरे को पीसीओडी है, और यही डॉक्टर ने ही मेरा स्किन का जो पिंपल्स का जो प्रॉब्लम है इन्हीं पे पास जाके मेरा ठीक हुआ था। तो गवर्नमेंट जो नियर पे जो हॉस्पिटल है वहाँ पे दिखाना, जो कोट पहन के लिपस्टिक लगा के मेकअप थोप के जो बोलती है ये फलाना कर लो, वो सब डॉक्टर नहीं होता है, जब जाली डॉक्टर है। सो अपना पैसा टाइम बिल्कुल भी वेस्ट मत करना, ये मेरे एक्सपीरियंस से आप लोगों को मैं बता रही हूँ।
सो, यहाँ पे फ्रूट जितना भी मुझे लेना है, जो जो मुझे अच्छा लग रहा था मैं ले रही थी और थोड़ा सा देख के ले रही थी। यहाँ पे होलसेल में मिलता है जैसे कि मैंने बोला था, तो थोड़ा सा कम रेंज में मिल जाता है। मैं जैसे कि जूस पीती हूँ, सैलड खाती हूँ, तो फ्रूट्स मेरे को थोड़ा लगता है। और यहाँ पे जो मैंगो है ना, उसको मैं सूंघ सूंघ के ले रही थी कि देसी हूँ ना, मेरे को थोड़ा सा आदत है चीज़ों के थोड़ा सा देख के लेने के लिए। हार्ड अर्न मनी है यार, तो जो भी लेंगे थोड़ा सा देख के ही लेंगे। जितने सारे मैं फ्रूट्स लेके आई हूँ अच्छे से पहले उसको क्लीन कर लूँगी। उसके बाद जो एक्सेस वाटर रहता है उसको ना झड़ने के लिए मैं साइड में रख देती हूँ। उसके बाद जो वाइट कंटेनर है इसमें अपने फ्रूट्स को मैं रख देती हूँ। इससे ना बहुत अच्छे से आपको फ्रूट्स रह जाता है, दस से बारह दिन, यहाँ तक कि पंद्रह दिन भी रह जाएगा, ख़राब भी नहीं होता है। और पहले ना ख़राब हो जाता था क्योंकि मुझे खुद पता नहीं था, पर धीरे धीरे मैं भी चीज़ों को सीखती हूँ और अभी अच्छे से हर एक चीज़ को ऑर्गेनाइज करके मैं रख देती हूँ। और रोज़ कुछ ना कुछ फ्रूट्स मेरा डाइट पे ऐड रहता है, तो वो टाइम से मेरा ख़राब भी नहीं होता है और मैं खा भी लेती हूँ और मेरा पैसा भी वेस्ट नहीं होता है। और थोड़ा बहुत सामान जो जो मुझे याद आ रहा है वो सारी चीज़ मैं स्विगी मार्ट से मैं मंगवा लेती हूँ। यहाँ पे चिकन, थोड़ा सा फ्रोज़न मटर, पनीर वगैरह जो भी चाहिए था। और फूल गोभी तो इतना छोटू दिया है। और जब मिक्स वेजिटेबल का ये जो पैक है ना, ये बहुत टाइम सेवियर है, जब कुछ समझ में नहीं आता काटो और कर लो। और ये जो मैगी का पैकेट दिखाया है ये ब्राउन राइस से बना होता है, तो कभी-कभी दिल होता है तो खा लेती हूँ। और इन जनाब को देखो कैसे <laughs> सो रहा है। मुझे घर साफ करना था तो इसको देख के तो अभी मैं कर नहीं सकती और इसको मैं उठा नहीं सकती, तो इसको मैं छोड़ दे रही हूँ। मैं दूसरा रूम पे जाके कुछ और काम कर लेती हूँ। मंथ के शुरू में ही मैं डीप क्लीन कर लेती हूँ। मेरे पास कोई भी वैक्यूम क्लीनर नहीं है, खुद अपने हाथों से करती हूँ। पर इस बार उतना ज़्यादा नीड नहीं पड़ा क्योंकि एक महीना हुआ है घर पे शिफ्ट हुई हूँ और पहले ही मैंने डीप क्लीन कर लिया था। और डीप क्लीन करना सिर्फ वैक्यूम क्लीनर हो तभी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, हम लोग हाथ से भी कर सकते हैं क्योंकि मेरी माँ तो हाथ से ही करती है अभी भी। और ये जो बड़ा सा मिरर है ना, इसको मेंटेन करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। दिखने में अच्छा तो लगता ही है पर थोड़ा सा में ही गंदा हो जाता है, तो हमेशा इसको क्लीन रखना पड़ता है और क्लीन करना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। और मैं छोटे-छोटे जो जितने भी फ्लावर्स होते हैं ना, वो सारे चीज़ भी बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा गंदा भी हो जाता है। ये जो ग्रीन कारपेट है इसको मेंटेन करना बहुत ज़्यादा हार्ड है, इसमें हेयर बहुत जल्दी चिपकता है। मेरे पास कैट्स है तो उसका भी हेयर आ जाता है, तो मैं कोशिश करती हूँ इसको मैं हफ्ते हफ्ते में क्लीन कर लूँ। और ये देखो मेरा कैट को वहाँ पे पर्दे के पीछे <laughs> छुपा है।
नीचे ना पार्किंग है, वहाँ पे एक गर्ल कैट है, हमेशा माऊ माऊ करता है, चौबीसों घंटे यहाँ पे ही उसको देखता रहता है। शायद मेरे लिए बहू ढूंढ रहे हैं, शायद मेरा अच्छा दिन आने वाला है, अब से मुझे शायद काम नहीं करना पड़ेगा या फिर दोनों का काम मुझे ही करना पड़ेगा। <laughs> सो जस्ट मजाक किया। और यहाँ पे मैं ये वाला बेडशीट आज बिछा रही हूँ फाइनली, क्योंकि पहला वाला जो मेरा घर था वहाँ का जो बेड है बहुत बड़ा था, ये नहीं फिट हो रहा था, यहाँ पे हो गया और कितना अच्छे से हुआ है, बहुत प्यारा भी लग रहा है। और ये शायद मैंने अमेज़न से या फिर मीशो से लिया था, एक्चुअली याद नहीं है मुझे, मे बी मैंने मीशो से ही लिया था, क्योंकि घर का हर एक चीज़ मैं मीशो से ही मंगवाती हूँ, क्योंकि थोड़ा रीज़नेबल में अच्छा अच्छा चीज़ें मिल जाती है। और अभी तो मैंने बहुत सारा चीज़ें ऑर्डर दिया है, आ भी रहा है और थोड़ा थोड़ा करके मैं डेकोर भी कर रही हूँ। एक बार फाइनल हो जाए फिर मैं आप लोगों को दिखाऊंगी क्या क्या चीज़ें मंगवा के मैंने डेकोर किया है। फर्नीचर क्लीन हो चुका है। अब मैं बाबू का ट्री हाउस क्लीन कर रही हूँ। वेलवेट का है तो इसका जो हेयर है ना वो चिपक जाता है। और आप लोगों ने पहले अगर मेरे वीडियो में देखा होगा, मेरा टॉम बाबू का जो हेल्थ कंडीशन था, मतलब इन्फेक्शन की वजह से हेयर ऑलमोस्ट था ही नहीं, पूरा टकला था। अब माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अभी फिर से ग्रो हो रहा है और अल्लाह पाक चाहे तो पूरा एकदम ठीक हो जाएगा, इंशाअल्लाह ठीक हो जाएगा। मेरा बाबू पहले से काफ़ी बेटर है। कैट को सिर्फ प्यार चाहिए, टेक केयर चाहिए, बस यही दोनों चीज़ में वो लोग खुश रहता है। और अभी फिर खिड़की में आके बैठा है, उसको बहुत अच्छा लगता है ऐसे खिड़की में छुप के बैठने के लिए। तो मैं भी उतना तो मैं सिर्फ प्यार करके ऐसे ही पर्दा टांग के रख देती हूँ कि ठीक है, उसका प्राइवेसी डिस्टर्ब नहीं करना होता है। सो घर पूरा क्लीन हो गया। अब मैं अच्छे से रूम फ्रेशनर को स्प्रे कर दूंगी। बरसात का टाइम है तो हमेशा दो तीन दिन छोड़ छोड़ के रूम फ्रेशनर मैं हमेशा दे देती हूँ। सो गाइस रेडी होके मैं निकल चुकी हूँ मंथली चेकअप के लिए। हर महीना मैं अपना फुल बॉडी का चेकअप करवाती हूँ। तो मैं जाती हूँ प्राइवेट हॉस्पिटल में। और ये क्यूटी पाई को देखो कितना ज़्यादा क्यूट लग रहा है, इसलिए मैंने वीडियो ले लिया। यहाँ पे आके मैं एक ब्लड टेस्ट करवाती हूँ, उसके बाद ऊपर नीचे जो भी होता है डॉक्टर के साथ डिस्कस करती हूँ। डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन करता है, अगर मेडिसिन की ज़रूरत हो नहीं तो मल्टीविटामिन्स वगैरह मुझे सजेस्ट करते हैं हर महीने ही। और मुझे अपना पीसीओडी, थायराइड ये सारी चीज़ के बारे में भी पता चल जाता है।
और अभी मेरा सब कुछ डन हो चुका है तो मैं आ गई हूँ बिग बाज़ार। यहाँ पे मैं फ्रूट्स का कुछ shopping करने नहीं वाली हूँ, बट राशन चाहिए तो वो सारे चीज़ तो लेना बनता है। हर महीने ही आती नहीं हूँ मैं, कभी-कभी महीने महीने में आती हूँ या फिर मेरा स्विगी जिंदाबाद, स्विगी मार्ट से मैं अपना राशन मंथली का मंगवा लेती हूँ, क्योंकि हर महीना पॉसिबल नहीं होता है कि मैं स्मार्ट बाज़ार जाऊँ या फिर मैं डी मार्ट जाऊँ या फिर बिग बाज़ार जाऊँ, पॉसिबल नहीं होता है, काम भी होता है और टाइम भी नहीं मिलता है। बट यहाँ से सब्ज़ी में ज़्यादा कुछ नहीं लिया, पर फ्रूट्स में मैंने एवोकाडो ले लिया है। दो मैंने एवोकाडो लिया था क्योंकि सुबह मुझे एवोकाडो नहीं मिले था, तो मैंने सोचा कि मैं यहाँ पे ले लूँ और मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा और फ्रेश दिख रहा था। और ये मेरा सेकेंड टाइम परचेस है एवोकाडो का। और मैंने जामुन भी ले लिया क्योंकि सुबह में मुझे जामुन भी नहीं मिला था। सीज़न में तो ये सारी चीज़ खाना तो अच्छा ही लगता है। उसके बाद मैंने फ़िश भी लिया है क्योंकि आई लव फ़िश, और इलिश जो फ़िश आता है वो बरसात के टाइम पे मिलता है, तो इसलिए मैंने यहाँ से ले लिया है। और थोड़ा बहुत घर का जो सामान चाहिए, राशन चाहिए, वो सारी चीज़ मैंने पिक कर लिया है और मेरा shopping डन हो चुका। सो गाइस, घर आ चुकी हूँ और ब्लड टेस्ट भी हो गया है। दो घंटा बाद इसको रिमूव कर देंगे। और मैं बाहर से आके पूरा तीन घंटा सो गई थी। एक चीज़ नोटिस किया आप लोगों ने, बीच में मैं थोड़ी सी मोटी दिख रही थी ना, अभी थोड़ा सा स्लिम लग रही हूँ। तीन किलो वेट लॉस भी हो चुका है मेरा। इसका डाइट चार्ट, वर्कआउट सब कुछ आप लोगों के साथ मैं SHARE करूँगी। और अभी मैंने क्या-क्या सामान राशन में लेके आई हूँ, चलो वो सारी चीज़ भी देखती हूँ। जो सारे मंथली मेरा राशन आता है, ऐसा नहीं है कि हर मंथ मुझे उतना ही राशन चाहिए होता है। कुछ-कुछ राशन मेरा ख़त्म हो जाता है, कुछ-कुछ मेरा रहता है। और स्विगी मार्ट में बीच-बीच में मैं ऑर्डर करती भी रहती हूँ। यहाँ पे टिश्यू पेपर में ना एक के साथ एक फ्री था, तो मैंने थोड़ा सा ले लिया है क्योंकि ये आप जब बिग बाज़ार जाते हो, डी मार्ट जाते हो, ये सारे चीज़ का आपको थोड़ा सा बेनिफिट मिलता है कि एक कुछ कुछ चीज़ों में आपको get one buy one free मिलता है। यहाँ पे मेरा डिश वॉश में मिला get one buy one free और मुझे यहाँ पे टिश्यू पेपर में मिला। यहाँ पे मेरा लाडो सो के उठ चुका है, तो उसको मैं प्यार कर रही हूँ। और इसको ना जो जितना मैं प्रेस करती हूँ ना टेडी बियर के जैसा, लास्ट में ना ये बहुत इरिटेट हो जाता है, फिर मेरे को डर लगता है कि ये मेरे को नोच वोच ना दे, फिर मैं छोड़ देती हूँ। और यहाँ पे मैं स्टोरेज कर रही हूँ, ऐसे डब्बे में मैं सारे सामान को अपने स्टोरेज कर लेती हूँ क्योंकि मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं है, क्योंकि मेरे पास वो मॉडर्न किचनर तो है ही नहीं ये वाला घर पे, तो ये वाला सही लगता है, डब्बे में डालो और हर एक चीज़ को रख दो। लिप्टन का ये ग्रीन टी मुझे अच्छा लगता है, इसका टेस्ट सही है। और अभी मैं डिश वॉशर डाल रही हूँ क्योंकि मुझे अभी बर्तन धोना है बहुत सारा। और यहाँ पे मैंने सोचा था आज मैं डिनर नहीं बनाऊंगी, पर मैं वेट लॉस जर्नी में हूँ, बाहर का कुछ खा नहीं सकती, तो यहाँ पे मैं घर पे डिनर बना रही हूँ। कुरकुरे भिंडी मुझे बहुत पसंद है और बहुत ही सिंपल है। जब से एयर फ्रायर मैंने ले लिया है, उससे क्या होता है, मैं अपना पसंद का चीज़ें खाती हूँ विदाउट एनी गिल्ट, क्योंकि ऑयली ज़्यादा नहीं लगता है, बेक भी बहुत अच्छे से हो जाता है, तो हर एक चीज़ मैं खाती हूँ विदाउट एनी कॉम्प्रोमाइज़। और वेट लॉस भी मस्त हो रहा है और मुझे फील भी नहीं हो रहा है कि मैं डाइट पे हूँ। अब प्रेशर कुकर में दलिया, मूंग दाल, मसूर दाल को अच्छे से बॉईल कर लेंगे। जो भी सब्जी है थोड़ा बहुत काट के उसमें छौंक लगा देंगे और मेरा कुरकुरे भिंडी भी रेडी हो गया है। ये बहुत ही यम्मी लगता है, बहुत ही क्रंची बनता है और दो सीटी में दलिया भी बन जाता है, तो पंद्रह बीस मिनट में पूरा खाना बन के रेडी हो जाता है। और भिंडी का शकल देखो कितना ज़्यादा यम लग रहा है। सो ये हो गया ना हेल्दी सा और टेस्टी सा खाना का ऑप्शन, तो आप लोग भी खा सकते हो। आजकल मैं लाफ्टर शेफ देखती हूँ डिनर के टाइम पे, बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत फनी भी है। और ये जो मेरा कुरकुरे भिंडी थे ना, बहुत ज़्यादा यम बना था, विदाउट गिल्ट हेल्दी टेस्टी सा खाना मिल जाए तो क्या ही बात है। मैंने खुद के लिए गोल सेट किया है, रोज four to five page book read करूंगी। इसी के साथ MONTHLY RESET ROUTINE ख़त्म होती है और आप भी फॉलो कर सकते हो। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी अपना गोल को सेट करने के लिए, उन्हें अचीव करने के लिए। सो वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर अपना फीडबैक SHARE करना। बुक्स पढ़ते पढ़ते मुझे बहुत ज़्यादा नींद भी आ जाते हैं और मैं जल्दी सो भी जाती हूँ और सुबह जल्दी उठ भी जाती हूँ, जिसके कारण मैं हर एक चीज़ टाइम से फॉलो भी कर पाती हूँ, क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है हमारे ROUTINE को फॉलो करने के लिए। और न्यू RESET मंथ में क्यों ना साथ में फॉलो करें, अपने गोल्स को पूरा करें और अपने अचीवमेंट एक दूसरे के साथ SHARE करें। और इस वीडियो को कैसा लगा आप लोगों को, कैसा लग रहा है मुझे फीडबैक में ज़रूर SHARE करना। I hope आप लोगों को अच्छा लग रहा है। कोशिश तो करती हूँ जल्दी से एडिटिंग करके वीडियो डालूँ, बट बहुत ज़्यादा काम होता है, अकेला सब कुछ करना होता है, इसीलिए नहीं हो पाता है। बट जल्द से जल्द वीडियो डालने की कोशिश करूँगी। आप लोगों को बहुत ज़्यादा प्यार, अच्छे से रहना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। बाय।